So hi friends, कैसे आप सभी लोग, welcome back to another video of Oversmart और मैं हूँ आपकी साथ साधिक अक्तर, so friends, smart तो सभी बनते हैं, अब हम बनेंगे Oversmart So friends, आज का जो हमारा topic है, वो है कि जब भी हम YouTube नेया channel बनाते हैं, तो तभी हमारे साथ क्या problem आता है, कि आप thumbnail को upload नहीं कर सकते हैं So friends, आप thumbnail को upload कैसे करें, जो problem है, उसका solution, आज मैं आपको बताऊँगा, friends, सबसे पहले मैं बता तो कि thumbnail आप क्यों add नहीं कर पा रहे है, friends, thumbnail आप इसलिए add नहीं कर पा रहे है, क्योंकि आपने जिस Gmail account से, यानि email ID से, अपने YouTube channel को बनाया है, वो पिल्कुल नया है, वो verified नहीं ह और YouTube के, जो भी terms and condition है, उसके according, आप अपने thumbnail को customize, यानि अपना खुद का बनाया है, वो thumbnail तब ही लगा सकते हैं, जब आप एक बार अपने उस Gmail ID को, यानि account को verify कर ले, तो भाई, इसे verify कैसे करते हैं, तो उसी को बताने के लिए तो बैठा हूँ है, थोड़ा patience थोड़ा को, तो friends, चलिए चलते हैं, सबसे पहले मैं अपने Mozilla Firefox को लेता हूँ, क्योंकि मैं अपने laptop में हूँ अभी, तो अगर आप अपने mobile से कर रहे हैं, तो क्या किजिए, अपने Google के browser या कोई भी browser में जाके YouTube.com लेखे, और YouTube के website में, याद रखिए का app में, YouTube के website में जाएए, और आ यहाँ पर sidebar मिलेगा, मेरे mouse के pointer को देखेगा print, यहाँ पर आपको 3 sidebar मिलेगा, क्योंकि मैं website में हूँ, तो YouTube.com के मेरा, क्योंकि laptop में खुलावा तो यह by default open है, लेकिन आपके mobile में इस 3 जो lines इसे क्लिक करना पड़ेगा, तब जाके आपका sidebar खुलेगा, एक बार आपका sidebar अगर खुल जाता है, तो आपको your videos पे click करना है, तो चले your videos के अंदर चलते हैं, हाँ दोस्तो, और एक चीज़ ध्यान रखेगा, कि आप अपने उसी Gmail account से, जिससे आप YouTube में नया channel बने है, उसी से sign in है, आपके पुराने account या कोई दूसरे account से नहीं, जिस email ID से आपने नया channel बने है, उसी से आप sign in है, जैसे कि मैं यहाँ पे अपने जो नया account है, जिससे मैंने ये channel बने है, उसी से sign in है, ठीके friend, एक बर आप your videos के अंदर आ जाते है, तो आपको करना क्या है, आपको किसी भी एक videos को edit करना है, तो चले मैंने pencil वाले mark पे click किया, एक बर आपने edit का button tip आपको अंदर में क्या होगा, thumbnail के option में जाके आप एक बर upload thumbnail पे click करने के कोशिश केजिए, ये आपको क्या बोलता है, gain assist to use this feature, ये बोल रहा है कि आपको अगर ये feature को gain करना है, यानि पाना है, तो आपको पहले आपने आपको verify करना पड़ेगा, तो ये बहुती, मतलब basic सा step आपको करना क्या है, just verify पे click कर दीजे, तो अभी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया हो, तो थोड़ा back करके देख लिजेगा वीडियो को, मैं फिल्कुल fast नहीं जा रहा हूँ, फिर भी आपको अलग रहा है कि थोड़ा fast हो तो थोड़ा back कर लिजे, next आपको क्या करना ह आप window खुलता है, यानि पूरा के पूरा tab खुल जाता है, एक window खुल जाता है, आपको वहाँ पे अपनी country को select करना है, जैसे select your country तो, क्योंकि India by default select है, तो मैं इसे छेड़शाड नहीं करता हूँ, और second option आपको बोलता है, how should we deliver the verification code to you, मतलब जो verification code है हम आपको कैसे दे, या आपने phone number को enter करता हूँ, उसके लिए मैं थोड़े वीडियो को post कर देता हूँ, थोड़ा privacy maintain करना ही चाहिए, ठीके मिलते हैं थोड़े देर में, so friends मैंने यहाँ पे अपने mobile number को enter किया, और मेरे mobile पे code आया 6 digit का, और मैंने उसे enter करके submit कर दिया, तो आप देख सकते हैं, यह आपका जो account है, वह verified हो गया, congratulations, your YouTube account is not verified, एक बार मेरे YouTube account verified हो गया, तो मैं इस window को close कर देता हूँ, और अब यहाँ पे upload thumbnail पे click करता हूँ, यह बोल रहा है, this feature is not available for this channel right now, तो इस feature को आपका क्या हुआ है, एक पर आपका update हो जाता है, यानि verify हो जाता है दोस्तों, तो इसे कु option आजाता है, पर कभी-कभी यह कुछ घंटे, या कभी-कभी कुछ दिन, या कभी-कभी कुछ सबते बाद भी आता है, एक दोस्त मेरा बता रहा था, उसका 10 दिन बाद आया था, लेकिन भाई, एक बर verify में चल जाता है, तो कभी-कबर क्या होता है, traffic बहुत जादा होता है, बहुत लोगों का verify का देखना पड़ता है, तो Google के तरफ से थोड़ा से लेट हो सकता है, तो एक बर आपने ये steps follow कर लिया है, दोस्तों, तो बिलकुल आप आराम से बैठ जाईए, आपका custom thumbnail का option, by default, अपने आप बहुत आराम से आ जाएगा, so friends, कैसा लगा आपको आज का वीडियो, अगर आपको पसंद आया हो आज का वीडियो, तो प्लीज, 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 इस वीडियो को लाइक कीजिए, को चैनल पर नहीं है, तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और अपने भाई बंदों सबको इस चैनल के बारे में बताईए, और उन्हें भी smart से over smart बना आज के लिए तो इतना ही ता मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए सायोना रहा है